नमस्कार दोस्तों, 2023 में आप Amazon Seller बनकर एक नई शुरुआत कर सकते हैं, बहुत अच्छा प्रॉफिट मार्जिन अर्न कर सकते हैं। Amazon Seller कैसे बने, इसका पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको मैं जानकारी देने वाला हूं। Amazon Seller बनने के लिए आपको सबसे पहले अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में या कोई भी ब्राउज़र की सर्च बार में जाना है। वहाँ पर आपको Amazon Seller Central लिखना है। Amazon Seller Central लिखकर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक एडवर्टीज़मेंट खुल जाएगा और दूसरा उनकी जो वेबसाइट है वो खुल जाएगी। आप किसी पर भी जा सकते हैं और उस लिंक पर जब आप जाएंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह की विंडो ओपन हो जाती है और यहाँ पर आप शुरुआत कर सकते हैं अपने सेलिंग जर्नी की, जैसा amazon कह रहे हैं। ये जो प्रोसेस होता है बहुत ही आसान है। कैसे बन सकते हैं आप Amazon Seller, इसकी स्टेप बाय स्टेप जानकारी आपको इस video में मिलने वाली है, इसलिए बिल्कुल भी स्किप मत करना, एंड तक देखना। और बहुत बेहतरीन ये video होने वाला है जो आपके लिए बहुत पैसा कमा कर देने वाला है। दोस्तों 2021 में amazon के 5.1 थाउजेंड यानी कि 5100 जो सेलर्स थे 2021 में वो करोड़पति बन गए। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि कितना बड़ा पोटेंशियल है amazon पे। amazon पर करोड़ों कस्टमर्स आपके पास होते हैं, रात और दिन वो शॉपिंग करते हैं। तो यहाँ पर दुकान की तरह नहीं है कि सुबह 10 बजे खुलेगी और शाम को 7 बजे बंद हो जाएगी। आप amazon पर आपके कस्टमर्स चौबीसों घंटे कभी भी खरीद सकते हैं प्रोडक्ट को। मैं आपको पूरी स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप amazon पर सेलर कैसे बन सकते हैं उसके लिए मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। तो Amazon Seller बनने के लिए जो आपके सामने प्रोसेस होता है वो होता है, आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना होता है, उसके बाद आपको अपने प्रोडक्ट्स लिस्ट करने होते हैं, फिर आपको डिलीवरी आपके प्रोडक्ट की करनी होती है और उसके बाद आपको जो सेल होती है उसके लिए एवज में आपका जो पैसा होता है वो आपको 7 दिनों के अंदर मिल जाता है। तो ये पूरा प्रोसेस होता है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ amazon के बेनिफिट क्या हैं, तो मैं यहाँ पर बेनिफिट भी आपको बता देता हूँ। Amazon Seller बन के आप बहुत पैसा कमा सकते हैं। आ, वो कहते हैं कि क्यों हम amazon पर सेलिंग करें, ये बहुत बड़ा सवाल है। तो आप देखिए कि करोड़ों कस्टमर, जैसा मैंने बताया, वो हर समय शॉपिंग करते हैं amazon पर। दुनिया का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म में से एक है amazon और हिंदुस्तान में तो बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहा है, लीडिंग प्लेटफॉर्म है। 100% जो है सर्विसेबल पिन कोड्स हैं amazon के, जो इजी शिप के थ्रू या फिर फुलफिलमेंट बाय amazon होते हैं। तीन तरीके से आप अपने प्रोडक्ट्स को लिस्ट करके सेल कर सकते हैं। एक अपनी सेल्फ कुरियर से कर सकते हैं, एक आप इजी शिप कर सकते हैं और एक फुलफिलमेंट बाय amazon कर सकते हैं। इसके बारे में भी मैं डिटेल में बताऊंगा। लेकिन जैसा मैंने कहा, 5100 लोग जो है करोड़पति बन गए और amazon पर 21% जो है ये नंबर बहुत तेज़ी से ग्रो हो रहा है। 2021 में बहुत बड़ा नंबर था ये। अब बेनिफिट्स की बात कर लें तो बेनिफिट्स बहुत सारे हैं, जैसे सिक्योर पेमेंट है, रेगुलर आपको मिलता रहता है, सात दिन के अंदर जैसे ही जो फंड्स होते हैं वो आपके सेफली डिपॉजिट हो जाते हैं आपके बैंक अकाउंट में, और जो पेमेंट है डिलीवरी ऑर्डर के बाद वो सात दिन में आपको मिल जाते हैं, हर सात दिन के अंदर। और आप जो शिप योर प्रोडक्ट्स और ऑर्डर्स, यहाँ पे आपको कोई स्ट्रेस नहीं लेना है। यहाँ पर फुलफिलमेंट बाय Amazon FBA होता है या फिर ईजी शिप होता है, यानी कि amazon के जो सर्विस पार्टनर्स हैं वो आपके यहाँ आकर आपका प्रोडक्ट ले जाते हैं, या फिर आप सेल्फ सर्विस भी कर सकते हैं और जैसा आप चाहते हैं वैसा वो डिलीवरी आपके प्रोडक्ट्स की वो आप कर सकते हैं, आप खुद मैनेज कर सकते हैं। और तीसरा, service for every needs, get paid support from Amazon empaneled third party professionals for product photography, account management and much more. इसका मतलब है कि दोस्तों आप अगर अपना प्रोडक्ट पहली बार लिस्ट कर रहे हैं तो आपको अपने प्रोडक्ट की फोटोग्राफी की चिंता नहीं करनी है, आपका उसका टाइटल डिस्क्रिप्शन की भी चिंता नहीं करनी है। जो उनके कैटलॉग पार्टनर्स हैं वो उनके आपके यहाँ आकर वो सब आपके लिए कर सकते हैं। इसके एवज में वो आपसे फ़ीस चार्ज कर सकते हैं। फिर एक नया है वो है कीप योर ब्रांड प्रोटेक्टेड। अब आपका कोई ब्रांड नेम है, वो भी आपका लोगो है, वो एक ब्रांड रजिस्ट्री के साथ में आपका वो प्रोटेक्टेड रहता है। और यहाँ पर जो नोटिस है एडवर्टाइजर्स एडवर्टाइजिंग का वो उनको मिलता रहता है। जैसे कि नए कस्टमर्स होंगे, आप उनके उनके लिए टारगेटेड एड्स चला सकते हैं और जब कस्टमर्स उन एड्स पर क्लिक करेंगे तभी आपका पैसा कटेगा, यानी कि आपको अपने एडवर्टीजमेंट के लिए एक्स्ट्रा पैसा नहीं देना है, क्लिक पर आपको सिर्फ पैसा पे करना है। तो एडवर्टीजमेंट बहुत आसान है, सस्ता है, और सस्ता है नहीं है ये तो खैर आप बताएंगे, लेकिन आसान ज़रूर है और बहुत ही ट्रांसपेरेंट है। Upsell to customers world wide. अब वो कहते हैं कि अगर आप Amazon ग्लोबल सेलिंग पर जो है रजिस्टर होते हैं, साइन अप होते हैं, तो आप पूरे दुनिया भर में ग्लोबल सेलिंग कर सकते हैं और 200 से ज़्यादा जो देश हैं वहाँ पर आप अपने कस्टमर्स के पास पहुँच सकते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। और just click to get help, आप Amazon सपोर्ट भी इसके लिए होती है। अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप सेलर यूनिवर्सिटी जा सकते हैं, वहाँ पे हेल्प गाइड मिलेगी, फोरम्स मिलेंगी और एक क्लिक पर आप वहाँ पे जाके सपोर्ट ले सकते हैं। फिर manage business on the go, अब वो कहते हैं download the seller app to manage your business, solve issues and respond to customers anywhere any time. यानी कि सेलर ऐप से आप अपना बिजनेस को मैनेज कर सकते हैं, कोई भी इशू है उस पर आप कस्टमर्स को रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, कहीं पर भी हो ऑन the go आपको ये बिजनेस अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। अब loyal customers to a successful seller, अभी तक आप लॉयल कस्टमर्स थे लेकिन आप बहुत ही सक्सेसफुल सेलर बन सकते हैं। uh, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो पहले कस्टमर थे अब वो सेलर बन गए हैं। तो ये तो बेनिफिट मैंने आपको बताए। अगर हम उनकी वेबसाइट पे फिर से जाते हैं तो रिक्वायरमेंट टू सेल, अब आप अगर सेलर बनेंगे तो आपके लिए क्या चाहिए? आपको सेलिंग करने के लिए प्रोसेस बहुत आसान है, मैं आपको वो प्रोसेस भी स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। लेकिन यहाँ पर आपको क्या है, एक तो एक क्लिक पर ही आप लॉन्च सपोर्ट ले सकते हैं, और दूसरा यहाँ पर आप क्यों सेल करते हैं, क्योंकि आपको सिक्योर पेमेंट है, आपको सातवें दिन पे मिलता रहता है, स्ट्रेस फ्री है, सर्विस फॉर एवरी नीड है। अब रिक्वायरमेंट्स क्या होती हैं, रिक्वायरमेंट्स आपको चाहिए एक तो जीएसटी नंबर या फिर पैन कार्ड आपका, और दोनों ही चाहिए। मैं समझता हूँ कि आपको अगर सेलिंग करनी है तो यहाँ पर आपके पास दोनों होना चाहिए, और एक एक्टिव बैंक अकाउंट होना चाहिए जिसमें amazon जो है वो आपके पेमेंट्स जो है वो डिपॉजिट करेंगे। मैं सजेस्ट करूँगा आप अगर कंपनी अकाउंट है आपके पास, जीएसटी नंबर है, तो आप अपने कंपनी अकाउंट को यहाँ पर दीजिए, वो आसान रहेगा और आप ग्रो करने में भी आपको आसानी रहेगी। हालांकि आप अपना सेविंग सेविंग बैंक अकाउंट भी दे सकते हैं, तो ये रिक्वायरमेंट है। आप अगर आपके पास जीएसटी नहीं है तो वो कहते हैं कि हमारे पास स्पेशल ऑफ़र है। वो ऑफ़र क्या है, तो वो ऑफ़र है exclusive clear tax offering for Amazon seller trusted by 25 lakhs Indian to file their taxes online. तो ये उनका कोलेबोरेशन है, तो यहाँ पर आप उनके लिए जो क्लियर टैक्स ऑफरिंग है तो वो वहाँ पे कर सकते हैं। अब वो इसके लिए कुछ सर्विसेज भी देते हैं। जीएसटी रजिस्ट्रेशन का सात सौ निन्यानवे रुपये, GST filing GSTR one three B one year, उसके लिए वो इतना चार्ज करते हैं। ट्रेडमार्क के लिए वो पाँच हज़ार सात सौ निन्यानवे रुपये चार्ज करते हैं। Virtual place of business for GST चौदह हज़ार रुपये चार्ज करते हैं। तो इस तरह से मैं आपको बताऊं, ये आप इस तरह से आ, उनकी ये सर्विसेज का फ़ायदा उठा सकते हैं। अब ये तो रिक्वायरमेंट की बात करी मैंने। अब अगर क्या इसके बाद क्या होता है, तो इसके बाद Amazon Seller फीस और प्राइसिंग के बारे में आप जानना चाहेंगे कि भाई amazon कितना पैसा चार्ज करता है। अगर हम amazon पर बेचना शुरू करते हैं तो उसके लिए amazon जो है रेफरल फ़ी लेता है। आप amazon पर सेल कर सकते हैं, पर रेफरल फ़ीस उनकी दो परसेंट से शुरू होती है और अलग-अलग प्रोडक्ट कैटेगरी के हिसाब से ये बदलती रहती है। तो amazon जो है वो आपसे दो परसेंट रेफरल फ़ी चार्ज करेगा। अब अगर डील हो जाती है और आपको उस जब डील हो जाती है पूरा पैसा आपको आ, आ जाता है तो वो क्लोजिंग फ़ी लेते हैं, यानी कि पूरा डिलीवरी बुकिंग से लेकर डिलीवरी तक जब पूरा हो गया तो आपको वो पाँच रुपये से शुरुआत होके प्रोडक्ट की अलग-अलग प्रोडक्ट की अलग-अलग रेंज के हिसाब से वो चार्ज करते हैं। ये उनका एक क्लोजिंग फ़ीस होती है जो आपको देनी पड़ती है। फिर वेट और हैंडलिंग फ़ीस क्या होती है, तो उसके लिए वो उनतीस रुपये पर आइटम लेते हैं। जो भी वो शिपिंग होती है उसके ट्वेंटी नाइन रुपीज़ वो आपसे चार्ज करते हैं। लेकिन ये पैकेज के वॉल्यूम पे कितना भारी है, कितना हल्का है और डिस्टेंस पे यानी कि कितनी दूर जाना है उस पर भी निर्भर होती है। इसके अलावा क्या कोई और फीस होती है, तो इसके लिए वो कहते हैं कि अगर आप उनके कोई और प्रोग्राम या सर्विस का हिस्सा होते हैं तो वो तब एप्लीकेबल होगी और उसके लिए उनके चैनल पार्टनर्स या उनके प्रोग्राम या सर्विसेज के हिसाब से होंगे तो वो आपको करना उन उसको जानकारी लेना होगा। अब वो फुलफिलमेंट ऑप्शंस क्या होते हैं, तीन तरह के फुलफिलमेंट ऑप्शंस होते हैं। या तो आप प्रोडक्ट को अपने कस्टमर पे डायरेक्ट भेजिए, अपनी कुरियर सर्विस के माध्यम से भेजिए या ख़ुद डिलीवर करिए, तो उसको हम सेल्फ शिप बोलते हैं। और दूसरा है ईजी शिप, ई एस, यानी कि आपका जो स्टोर है वहाँ पे आप अपना प्रोडक्ट पैक करके रखिए, amazon जो है उनके आ, सर्विस पार्टनर्स आएंगे और वो आपके यहाँ से वो पैकेज लेके चले जाएंगे और वो आपके कस्टमर को डिलीवर कर देंगे। एक तो ये ईजी शिप हो गया, दूसरा और तीसरा जो है जो सबसे पॉपुलर है, जिस पे कस्टमर सबसे ज़्यादा भरोसा करते हैं, वो है फुलफिलमेंट बाय amazon, यानी कि F B A, Amazon store से अब आप अपने प्रोडक्ट को amazon वेयर हाउस में रख देते हैं, उनके स्टोर में होता है और वो प्रोडक्ट की इन्वेंट्री मेंटेन करते हैं, उनको पता होता है कितने प्रोडक्ट्स बाकी हैं, कितने बिक गए, और आपके वहाँ पर जो ऑर्डर्स आते हैं वो खुद पैक करते हैं, उसको डिलीवर करते हैं कस्टमर को और उसका पैसा आपको मिल जाता है। तो ये फुलफिलमेंट बाय amazon ये सबसे बड़ा उनका प्रोग्राम है जहाँ पे वो ज़्यादा चार्ज करते हैं, लेकिन यहाँ पर सेल भी ज़्यादा होती है ऐसा समझ में आता है, और कस्टमर भी इस पे सबसे ज़्यादा भरोसा करते हैं। जाहिर सी बात है कि आपका वेयर हाउस का पैसा बच रहा है, आपकी पैकेजिंग की लेबर बच रही है, बहुत सारे जो तामझाम आपको करने थे वो आप सब amazon उसकी ज़िम्मेदारी ले रहा है, तो जाहिर सी बात है कि वो ज़्यादा चार्ज भी करेंगे। अब इसमें पूरी डिटेल आप ले सकते हैं कि किस तरह से फ़ीस चार्ज होती है। मैं यहाँ पे ज़्यादा डिटेल नहीं बता रहा हूँ। रेफरल फ़ी यहाँ पे कैटेगरी वाइज है और कैसे कैलकुलेट करना है वो भी आपको सब मिल जाएगा डिटेल उनकी वेबसाइट पे। और क्लोजिंग फ़ीस, इसी तरह से क्लोजिंग फ़ीस अलग अलग कैटेगरी की है, चाहे वो एफ बी हो, ईजी शिप हो या फिर सेल्फ शिप हो, यहाँ पर आपको उसकी डिटेल मिल जाती हैं। कैसे कैलकुलेट करनी है वो भी ये सब बता देते हैं। फिर वेट हैंडलिंग फ़ीस जो होती है यानी कि शिपिंग फ़ी, वो भी ट्रांसपोर्टेशन की फ़ीस, वो सब आपको पूरी गाइड कर देते हैं, आप खुद कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके अलावा कोई और फीस है तो आप यहाँ पर वो पढ़ सकते हैं, बहुत ही आसान है। और पेमेंट साइकिल क्या होती है, पेमेंट साइकिल के बारे में भी उन्होंने क्लियर यहाँ पर लिखा है। अलग-अलग प्रोग्राम्स के हिसाब से पेमेंट साइकिल अलग-अलग हो सकती है। तो इस तरह से आपको मैंने यहाँ पर बताया कि किस तरह की उनकी फ़ीस और प्राइसिंग है। अब Amazon FBA जो है और एक दूसरा सारा जो उनके प्रोग्राम्स हैं उनके बारे में अगर हम जान लें तो वो आप यहाँ पे जाके FBA के बारे में जान सकते हैं। अब what is fulfilment by Amazon, जैसा मैंने आपको मोटा-मोटा बता दिया है, मैं समझता हूँ आप इसको पढ़ के समझ जाएंगे। अब हम कैसे इसको हम शुरू कर सकते हैं, तो इसके बारे में हम सबसे पहले स्टार्ट सेलिंग पे हम जाएंगे। तो स्टार्ट सेलिंग पे जाने के लिए हमें सबसे पहले जो है यहाँ पर अपना ईमेल और फ़ोन नंबर यहाँ डालना होगा। तो Amazon Seller Central पर सेलर बनने के लिए आपको उसकी वेबसाइट पे जाना होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया है। फिर वहाँ पे स्टार्ट सेलिंग पर क्लिक करना होगा। स्टार्ट सेलिंग पर जब आप क्लिक करेंगे तो अपना ईमेल और फ़ोन नंबर आपको वेरीफाई करना होता है। तो उसके बाद जो है कुछ इस तरह से विंडो ओपन हो जाती है। मैंने अपना फ़ोन वेरिफिकेशन कर रखा है, सेलर की इन्फॉर्मेशन मैंने ऑलरेडी दे रखी है और मेरी टैक्स डिटेल्स भी उनके पास हैं, तो मैंने ये सारी डिटेल्स फिल कर रखी हैं। आप यहाँ पे अपने प्रोडक्ट की लिस्टिंग कर सकते हैं, आ, कैसे लिस्ट कर सकते हैं इसके लिए बाकायदा आपको video मिल जाता है। और आ, कौन से जो प्रोडक्ट्स हैं आ, आपके उनको लिस्ट करने का, बल्क लिस्ट करने का भी पूरा प्रोसीजर उन्होंने यहाँ पर दिया हुआ है। आपके पास उसमें HSN code होता है जी एस टी I N का। अगर आपके पास वो नहीं है तो आप बारकोड या G S T I N के लिए अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर क्लिक करके, या फिर उसके लिए एग्जेम्पशन मांग सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे आपको शिपिंग डिटेल देनी होती है, बैंक अकाउंट की डिटेल देनी होती है, टैक्स डिटेल्स देनी होती है। फिर उन टैक्स डिटेल्स को आपको वेरीफाई करना होता है। टैक्स डिटेल का मतलब है आपको जीएसटी आपका जो है या फिर इनकम टैक्स की डिटेल्स हैं वो देनी होती हैं, आपका पैन कार्ड की डिटेल्स, और फिर डिफ़ॉल्ट प्रोडक्ट टैक्स कोड आपको देने होते हैं। तो वो जो प्रोडक्ट्स हैं वो आप अपना यहाँ पे भर सकते हैं और इस तरह से जो है आप यहाँ पे अपना टिक मार्क पे क्लिक करके एग्री करेंगे उनके टर्म्स कंडीशंस को, तो यहाँ पर सेव कर देंगे और यहाँ पे आप अपने बिजनेस को जाकर लॉन्च कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सिग्नेचर भी आपको देना होता है, डिजिटल सिग्नेचर एक तरह से अपना, और उसके बाद डैशबोर्ड आपको मिल जाएगा। तो बहुत ही आसान प्रोसेस है। मैं समझता हूँ Amazon Seller बनने के लिए आपको मैंने पूरा प्रोसेस समझाया है। अगर आपको कुछ चीज़ समझ नहीं आई हो तो आप जो है उसके लिए मुझसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में कि मैं उसके लिए एक नया वीडियो बनाऊँ। 2023 में आपको जो भी मदद कर सकूँगा मैं ज़रूर करूँगा। 2022 में आपने मेरा साथ निभाया है, 2023 में भी हम मिलकर साथ चलेंगे। तो दोस्तों कोई भी जानकारी चाहिए आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। आप Amazon के सपोर्ट टीम को भी संपर्क कर सकते हैं, वो आपको बहुत अच्छी जानकारी देंगे। मैं समझता हूँ जो भी जानकारी आज मैंने आपको दी है बहुत काम आएगी। तो बहुत बहुत शुभकामनाएं दोस्तों, 2023 नववर्ष के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।